आप सब लोगों को Gopal Raju का नमन। देखिए, आप लोगों ने बहुत बार संभवतः देखा होगा कि किसी ओझे ने, गुनिया ने, तांत्रिक मांत्रिक ने कोई सरसों के दाने मारे, काले तिल फेंके या मोर के पंख से स्पर्श किया और इंसान बिलबिलाने लगा, बोलने लगा, बड़बड़ाने लगा और अपनी बात कहने लगा। ऐसा ही एक शाबर मंत्र आज उत्तम नारायण पांडे जी दे रहे हैं। अगर मान लीजिए समस्या है कोई और समस्या का आपको पता ही नहीं चल पा रहा कि समस्या है क्या, उसका reason क्या है, उसका बेस क्या है। अगर मान लीजिए उसका बेस पता चल जाता है तो उसका निदान बहुत जल्दी संभव हो सकता है। ठीक मेडिकल साइंस में जैसे होता है, अगर मान लीजिए किसी चीज़ की डायग्नोसिस हो जाए किसी डिजीज़ की तो उसका इलाज संभव हो जाएगा। देखिए, शाबर मंत्र के बहुत सारे वीडियोस, बहुत सारे डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको इतने वीडियोस मिलेंगे। और मैं समझता हूँ कि शाबर मंत्रों से रिलेटेड आपकी कोई भी समस्या, कोई भी आपकी Problem, कोई भी आपका क्वेश्चन इन वीडियोस में संभवतः मिल जाएगा आपका। Like, subscribe, forward, notification bell में क्लिक करके प्लीज़ ऑल का बटन जरूर दबा दें। Gopal Raju Motivational Videos के मल्टीपल सब्जेक्ट्स डिफरेंट प्लेलिस्ट में आपको मिलते चले जाएंगे। देखिए, सुनिए, आपको अच्छा लगेगा। एक शब्द मैं कहूँगा, एक ही बिल्कुल यूनिक शाबर मंत्र। और एक चीज़ के भी देखिएगा, जो पीछे हमारे वीडियो चलते हैं ना उत्तम नारायण पांडे जी के, हमारे अपने शूट करे होते हैं मंदिरों के, प्लेसेस के, ये भी साथ साथ आप एंजॉय करते चलिए। देखिए, सुनिए, समय आपका वेस्ट ना हो। बहुत एक अच्छा शाबर मंत्र।
Shri Sitaram. Gopal Raju motivational video के लिए मैं उत्तम नारायण पांडे। जब कभी भी हमारे जीवन में कोई समस्या होती है तो हमें ये समझ में नहीं आता कि इस समस्या का कारण क्या है। और जबकि बात ये है कि जब तक हमें सही कारण पता नहीं चलेगा तब तक निवारण सही नहीं हो पाएगा। उदाहरण के तौर पर मान लीजिए आपकी आजीविका पर कोई समस्या है या आप बहुत बीमार हैं। अब आपको ये लगता है कि भाई हो सकता है ग्रह बाधा हो, वास्तु का दोष हो, किसी ने कोई अभिचार कर दिया या आपके खान पान में कोई अनियमितता है, किसी ने कुछ बता दिया, किसी ने कुछ बता दिया, तो ये समझ में नहीं आता है कि इसमें से सही कारण क्या है। तो जब तक सही कारण का ज्ञान नहीं होगा तब तक आप सही उपचार नहीं कर पाएंगे। यानी जब तक बाधा का कारण ना पता हो। उदाहरण के तौर पर अगर आपको ये पता चल जाए कि आपकी समस्या का कारण आपके अतृप्त पूर्वज हैं, यानी पितृदोष है, तो आप श्राद्ध आदि करा के समस्या से मुक्त हो सकते हैं।
आपको ये पता चल जाए कि किसी ने विचार किया है तो आपका उसका सटीक पाठ करके ठीक हो सकते हैं, या आपको ये पता चल जाए कि ग्रह बाधा है तो आप ग्रहों के जप, दान, रत्न धारण आदि करके ठीक हो सकते हैं। लेकिन आपको सही पता तो चले कि आपकी समस्या का कारण वास्तव में क्या है, और जब तक ये नहीं पता चलता तब तक भटकाव बना रहता है। और इसी कारण ये शिकायतें भी होती हैं कि मैंने बहुत पूजा पाठ किया, उपाय किया, लेकिन लाभ नहीं हुआ। तो ऐसी स्थिति में आज का जो ये वीडियो है ये आपके इसी समस्या का समाधान है। करना क्या है, ये हनुमान जी का प्रयोग है। किसी भी ग्रहण काल में जितनी देर का ग्रहण हो, एक घंटे का हो, आधे घंटे का हो, दो घंटे का हो, ढाई घंटे का हो, जितनी भी देर का ग्रहण है, ग्रहण के पहले स्नान आदि कर लीजिए और ग्रहण शुरू होने के 10-5 मिनट पहले किसी शांत एकांत जगह पे बैठ जाइए और जितनी देर ग्रहण है उतनी देर तक इस मंत्र का जप करते रहिए। माला से जप करना चाहें तो माला से करें, बिना माला के जप करना चाहें तो बिना माला के करें। इसमें ऐसी कोई बाध्यता नहीं है कि इसमें आपको इतनी संख्या करनी है आदि आदि। बस उतनी देर, जितनी देर ग्रहण है उतनी देर आप जप करें। सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो, ये आपको ध्यान देना है। जब आपका जप पूरा हो जाए यानी ग्रहण काल खत्म हो जाए, उसके बाद इसी मंत्र से शुद्ध गूगल, गाय का घी और थोड़ा काला तिल, ये तीन चीज़ें मिला करके और इसकी कुछ आहुतियाँ दे दीजिए। आहुति भी कोई संख्या निश्चित करने की आवश्यकता नहीं है। आप एक माला दें, दो माला दें, पांच माला कर सकते हैं, जितना आप कर सकते हैं उतनी सरल तरीके से आहुतियाँ कर दें। शाबर मंत्रों में एक नियम जानना बहुत आवश्यक है कि कुछ शाबर मंत्रों में अंत में स्वाहा शब्द का उच्चारण नहीं होता है और कुछ में होता है। तो इस मंत्र में स्वाहा शब्द का उच्चारण होगा, तो इसलिए ईश्वरो वाचा के बाद स्वाहा लगा के ही आहुति देंगे। तो ये एक दिवसीय प्रयोग अगर आप कर लेते हैं तो आपके लिए ये मंत्र काम करने लगता है। इसके बाद इसको नित्य आप अगर एक माला करते हैं तो अत्युत्तम, नहीं तो कम से कम 21 बार 27 बार इस मंत्र का जप करते रहें। फिर कभी आप अपने लिए या किसी अपने प्रियजन के लिए इसका अगर प्रयोग करना चाहते हैं तो करना यह है, जिसके बारे में अगर आप मान लीजिए किसी व्यक्ति के बारे में आप पता करना चाहते हैं कि ये पीड़ित है तो किस समस्या से पीड़ित है, तो कुछ सरसों, आप जो पीली सरसों होती है या सफ़ेद सरसों होती है उसको रख लीजिए और इस मंत्र को पढ़ पढ़ के उस व्यक्ति के ऊपर वो सरसों मारते रहिए। थोड़े ही समय के बाद आपको ये पता चल जाएगा कि इसको समस्या क्या है। वैसे इसका एक सरल तरीका लोग ये भी करते हैं कि कागज के छोटे-छोटे सात टुकड़ों पर, एक पर भूत, दूसरे पर पिशाच, तीसरे पर ब्रह्म राक्षस, चौथे पे डाकिनी, पांचवें पे कुल दोष, छठे पे बाह्य दोष और सातवें पे दैवी दोष, ऐसा लिख के रख देते हैं और जो पीड़ित है, रोगी है, उसके आंख पे पट्टी बांध देते हैं और ये सरसों के दाने मंत्र पढ़ के उसके ऊपर डाले जाते हैं। उसे ये नहीं पता होता है कि किस वाले पेज कागज पे क्या लिखा है। और थोड़े ही समय के बाद वो जो रोगी होता है उसके शरीर में हलचल होती है और वो कोई ना कोई एक जो कागज का टुकड़ा है उसको उठा लेता है या उसकी तरफ वो खींच के अपने आप चला जाता है। ऐसा भी होता है। लेकिन अगर आप इन प्रक्रियाओं में न भी पढ़ना चाहें, केवल मंत्र पढ़ते हुए सरसों उसके ऊपर डालते रहेंगे तो थोड़ी समय बाद ही आप या तो वो रोगी खुद ही चिल्लाने लगेगा, या तो आपको समझ में आ जाएगा, या कोई ना कोई ऐसी गतिविधियां होंगी कि आपको ये बात समझ में आ जाएगी। किसी कारणवश अगर एक बार में ना हो तो आप इस प्रक्रिया को तीन बार दोहरा लें। तीन बार तक में ये स्थिति आपको स्पष्ट समझ में आ जाएगी कि इसकी समस्या का कारण क्या है। और अगर ये आ, कोई एक्टिव एक्टिविटी नहीं होती, कोई गतिविधि नहीं होती, तो इसका कारण ये भी हो सकता है कि ये व्यक्ति झूठ प्रपंच कर रहा है, इसको कोई समस्या नहीं है। तो इस तरीके से इस प्रयोग को अगर आप करते हैं तो आपको समस्या का, बाधा का कारण पता चल जाएगा। उसके बाद आप निदान बहुत आसानी से कर सकते हैं। जो समस्या है तदनुसार उपचार कीजिए। तो मंत्र मैं बता देता हूं। मंत्र है: जन्मभूमि नासिका नदी, तहाँ भे वीर हनुमंत, कवने नक्षत्र कवने वार, भादो महीना मंगलवार, भरनी नक्षत्र ज्ञान गुरु पटना, स्वामी अर्ध रोरी चले, नील चले अष्टकुली नाग चले, नवकोटि इच्छा चले, पश्चात कष्ट कालिका चले, भूत प्रेत पिशाच चले, ब्रह्म राक्षस चले, शाकिनी डाकिनी चले, न चले तो माता अंजनी का दूध मिथ्या मिथ्या, फुरो मंत्र ईश्वरोवाचा। इस मंत्र की ऊर्जा बहुत जबरदस्त है। ओझा, सोखा, गुनिया, भक्त, तांत्रिक, साधक, इस तरीके के लोगों का ये परम प्रिय मंत्र है। बाधा क्योंकि जब तक पता नहीं चलेगी काम नहीं बनता है। तो आशा करता हूं कि आज का वीडियो आपके लिए अत्यंत लाभकारी सिद्ध होगा, आपकी समस्याओं का समाधान हो। सीताराम।